नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में analysis करेंगे Nepal domestic T twenty league 2022 का। गाइस, आज का दिन का जो मैच खेला जाएगा ना उसके बारे में एक ही मैच होगा क्योंकि आज एलिमिनेटेड है। जो टीम हारेगा वो निकल जाएगा, मतलब नॉकआउट मैच है। दोनों टीम अपना हंड्रेड परसेंट देंगे, अपना बेस्ट इलेवन खेलने वाला है। कुछ चेंजेस हुआ है क्योंकि देखो बीपीएल में ना कुछ प्लेयर्स चले जा चले गए ऑलरेडी, तो उसके रीज़न से ना कुछ बड़े प्लेयर खास करके हाईली सिलेक्टेड पचास साठ परसेंट के सिलेक्शन और हाईली कैप्टन वाइस कैप्टन वाले पिक्स कुछ खेलेंगे नहीं इस मैच में। ध्यान से आप दोस्तों वीडियो अंत तक देखना, फोकस करना वीडियो पे, तो ना आप एक बेटर टीम खुद क्रिएट कर लोगे, मुझे पता है अगर वीडियो आप ध्यान से देखोगे। बट स्टिल मैं क्या करूँगा, जो स्मॉल लीग है उसके लिए मैं कुछ अपडेट्स और इवन मैं अपना डेमो टीम भी शेयर करूंगा आपके साथ टेलीग्राम पे। देखो सिर्फ इस मैच का बात नहीं कर रहा हूँ, ये नेपाल डोमेस्टिक टी ट्वेंटी खत्म ही होने वाला है, एलिमिनेटर होगा, इसके बाद qualifier, second qualifier and final होगा, ठीक है। हम लोग ट्राई करेंगे ज़्यादा मैं तीनों मैचेस कवर करें। इसके बाद गाइस करेंटली दोस्तों मैं दो सीरीज़ कवर करना चाहता हूँ, एक है बांग्लादेश टी ट्वेंटी और ज़रूर से बांग्लादेश प्रीमियर लीग, और ज़रूर से जो न्यू सीरीज़ स्टार्ट होगा ओमान टी ट्वेंटी, ये सीरीज़ भी मैं कवर करने वाला हूँ। तो आपको अगर ये दो सीरीज़ खेलना है, साथ ही साथ नेपाल के कवरेजेस, इंटरनेशनल मैचेस का भी एक्सचेंज ट्वेंटी टू कुबेरा के पिक्स, गाइस डिटेल analysis वाला वीडियो, तो आप जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन को ऑल कर, ऑन ऑल कर दो है, एंड हाँ टेलीग्राम जरूर जुड़ जाना, ठीक है। फाइनल अपडेट और डेमो टीम वहीं पे मिलेगा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक एडेड है, कमेंट सेक्शन में भी लिंक एडेड है, पिन क्या हुआ, ठीक है। डिस्क्रिप्शन वाले लिंक में जाना है आपको, सिर्फ प्रेस करना है और रिडायरेक्ट होना है टेलीग्राम पे। फटाफट आते हैं analysis में दोस्तों, कहाँ पे खेला जाएगा, सेम ग्राउंड पे पूरा सीरीज खेला जाएगा। तो ये जो ग्राउंड है ना बेसिकली स्पिनर्स को थोड़ा सा हेल्प करता है, बट फिलहाल इस सीजन में और मानो कि नेपाल टी ट्वेंटी में बहुत ही अच्छा बैटिंग ट्रैक मिला है, बहुत सारे रन भी बने, बट वही एवरेज स्कोर 150 के करीब है। बड़ा मैच है, प्रेशर रहेगा। एक ग्यारह पैंतालीस में ये मैच स्टार्ट होगा। क्लियर वेदर है, बट यहाँ पे फॉग बहुत ज़्यादा आता है, जिसके कारण ना पोस्ट मतलब डिले होता है मैच। मैं आपको अपडेट दे दूंगा। यूज्ड पिच, बट हाँ न्यूट्रल विकेट है इस साल। एटलीस्ट यहाँ पे स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं मिला है। अच्छे जो बैट्समैन है उन्होंने रन भी बनाया, खास करके अगर top four five run getter आप अगर अच्छे तरीके से देखोगे, गाइस ऑलमोस्ट सभी इंटरनेशनल प्लेयर है। एक है वो श्रीलंका का विकी है शायद, उसको छोड़ दो तो ज़्यादातर गाइस रोहित पौडेल हो गया, हुसनैन तलाट हो गया, एलेक्स ब्लैक हो गया, सभी इंटरनेशनल प्लेयर है, ठीक है। अब आता हूँ analysis में। इकतीस मैच में सत्रह बैट फर्स्ट ने तेरह चेजिंग में विन किया। यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा गाइस आपको एक साइड पल्ला भारी नहीं दिखेगा, एक बैलेंस ट्रैक है मेरे हिसाब से, बट विकेट भी गिरना चाहिए इस मैच में, एटलीस्ट छः सात विकेट तो आराम से गिरना चाहिए, ठीक है। और एक टीम शायद ऑल आउट भी होगा, ऐसा मेरा PREDICTION है। लेट्स सी क्या होता है। के ए के से मैं अगर देखूँ ना, ये जो टीम है ना, इनका एक प्लेयर नहीं खेल रहा है। कौन नहीं खेल रहा है? अजमतुल्ला उमरजाई। कहाँ पे ये ये बांग्लादेश प्रीमियर लीग में है, उसका वीडियो आएगा। तो इस रीज़न से मुझे लगता है कि ये टीम इस मैच में थोड़ा सा वीक हो गया है, बट इनका जो बॉलिंग यूनिट है ना बहुत कड़क है यार, बहुत शानदार पिक है। मैं नीचे बताऊंगा, वेट ऑन। संतोष करके ओपन करेंगे, एक चौंतीस रन का नॉक छोड़ो, बड़ा स्कोर नहीं है। टोटल इस सीजन में चार मैच में पंद्रह का एवरेज इकसठ रन बनाया। लास्ट फोर इनिंग्स इनका इस सीजन में था चौंतीस, बारह बारह, तीन और पाँच और उससे पहले था पाँच। सोनम गौतम, अब देखो इनका सिलेक्शन बहुत लेस है मुझे, और अजमतुल्ला मर्जाई ये बीपीएल में है तो यहाँ पे नहीं खेलेंगे, तो इसको ट्राई कर सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन में। देखो इन्होंने ना अब तक जो लास्ट फाइव इनिंग्स देख लेते एक बार, आठ रन जीरो विकेट, सोलह जीरो विकेट, एक run zero wicket, zero run दो विकेट, 45 जीरो विकेट। अब देखो दो चीज आपको दिखेगा, एक दो विकेट है मतलब ये बॉलिंग ठीक ठाक करा सकता है, और दूसरा गाइस 45 रन है, ये बैटिंग भी करा सकता है, बट बहुत ही इनकंसिस्टेंट है। सेम मैच में दोनों रिजल्ट नहीं आया था और बाकी तीनों मैच एकदम से फ्लॉप। अब टोटल ओवरऑल नौ मैच में एक सौ छियासी रन है इनका इस सीजन में, अठारह ओवर में ना चार विकेट है। अब जो मैं पहला बात करूंगा बैटिंग से, खराब नहीं है एवरेज, बहुत डिसेंट है, तेईस एवरेज में एक सौ छियासी रन ओपनर है, ठीक है, बट नौ मैच में सिर्फ अठारह ओवर, इसका क्लियर इंडिकेशन है कि ये बंदा हमेशा ओवर कंप्लीट कराता नहीं है। पॉइंट वन। पॉइंट टू जो नोट करना पड़ेगा आपको, चार विकेट है इनके पास अठारह ओवर में और ये ओवर कंप्लीट करा नहीं रहा था ज़्यादातर मैच में जब अब उमर जई था, ठीक है, ए उमर जई था, ठीक है, अजमतुल्ला उमर जई था, अब तो नहीं है ना, करा सकता है इसे, लास्ट मैच में कराया था। लोकेश बम अब ये विकी सेक्शन में है और बैटिंग से लास्ट के चार पाँच मैच में परफॉर्मेंस देखो कुछ खास है नहीं, दस मैच में छप्पन रन इस सीजन में। दो चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा, सोनम गौतम भी रन नहीं बना रहा है, लोकेश बम भी रन नहीं बना रहा है, संतोष करकी ने चार मैच में सिर्फ इकसठ रन बनाया, मतलब यहाँ पे टॉप थ्री में विकेट बहुत ज़्यादा गिरेगा, मतलब दो विकेट आपको मुझे लगता है कि छः ओवर में तो गिरना चाहिए एटलीस्ट। आपका अगर दिन खराब हुआ बात अलग है, लॉजिकली यहाँ पे जितना दिन का जितना इनका एवरेज है, जितना जितना इनका परफॉर्मेंसेस है, लोकेश बम का तो एक गिर ही रहा है और संतोष करकी का या फिर एस गौतम का गिरना चाहिए, ऐसा मुझे दिख रहा है। एलेक्स ब्लेक ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम का, इस सीजन में शायद सेकंड या third leading run getter, but 10 match में सिर्फ 33 का एवरेज से 298 रन, अच्छा खासा औसत है और 10 ओवर में एक ही विकेट है, बट लास्ट फाइव इनिंग्स देखो चौंतीस, एक रन जीरो विकेट, छः रन जीरो विकेट, तेरह रन चौंसठ जीरो, तो डिसेंट प्लेयर है, बट, uh, दो इनिंग्स इनका डिसेंट है, चौंसठ और चौंतीस, बाकी तीन इनिंग्स में ये फ्लॉप भी हुआ है, ये भी बात ध्यान देना। संदीप रजाली अब इनका चार मैच में 79 रन, 26 का average, thirty seventeen zero thirty two do not bat, अब ज़्यादा हाई रिकॉर्ड भी नहीं है। ज्ञानेंद्र मल्ला जो इस टीम से बेस्ट ऑफ बेस्ट बैट्समैन होता है, मुझे लगता है कि इस मैच में ये आपको टॉप फोर फाइव में खेलते हुए दिखेगा। बाईस सत्रह पंद्रह चौदह do not bat, overall दस मैच में 82 रन, ज़्यादा कुछ खास किया नहीं है। कौन दोस्तों? जी मल्ला, ये बहुत बड़ा नाम है दोस्तों, और ये, ये कहाँ का है गाइस? ये नेपाल के लिए इंटरनेशनल खेलता है। बेसिकली दोस्तों जो मुझे पर्सनली लगता है कि जी मल्ला जो है ना, ये प्लेयर तो अच्छा है, बट इनको जो इशू आता है, जो प्रॉब्लम है इनका, वो थोड़ा सा स्लो खेल जाता है, बट हाँ ये जब सेट हो जाते हैं तो बहुत बड़े बड़े शॉट्स भी लगाते हैं। Kamal Singh Aire highly selected player इस मैच में गाइस बहुत ही अच्छे दिख रहा है मुझे, क्योंकि देखो अजमतुल्ला नहीं है तो ये बंदा बैटिंग से परफॉर्मेंस दे सकता है।
और अगर बॉलिंग फ़र्स्ट हुआ तो गाइस मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल भी है इनका, किसका गाइस कमल सिंह आयरे का। बट एक चीज़ इनके अगेंस्ट भी जाएगा। अगर सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग मिला, किसको दोस्तों? कमल सिंह आयरे को। बिकॉज़ ये दोस्तों क्या है? ये ना राइट आर्म मीडियम है। मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, माफ़ी चाहता हूँ। Kamal Singh Airee right arm medium bowler second innings bowling में शायद इनका इंपॉर्टेंस थोड़ा सा घट सकता है फ़र्स्ट इनिंग्स में ज़्यादा होगा और बैटिंग भी इस मैच में इनको मिलेगा ऐसा मुझे दिख रहा है। तो अगर फ़र्स्ट इनिंग्स बॉलिंग होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ़ दस मैच में आठ विकेट मत देखना, पचहत्तर रन भी इनके पास बैटिंग अच्छा खासा करा सकता है। अगर बॉलिंग फ़र्स्ट हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है अजमतुल्लाह उमरज़ई अगर के एब्सेंस में और अगर सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग हुआ तो शायद रोटेशन कर सकते हो। बशीर अहमद, अविनाश बोरा। यार इस टीम का ना बॉलिंग बहुत कराएगा। अविनाश बोरा लीडिंग विकेट है दस मैच में अठारह wicket bowling first default captain है मेरे हिसाब से। बहुत बढ़िया कैप्टन है डिफ़ॉल्ट तो नहीं है, बहुत बढ़िया है। दस मैच चौंतीस ओवर में अठारह विकेट है। लास्ट फाइव इनिंग्स हर बार विकेट है। दो, एक, तीन, एक एक, हर बार विकेट है और कमाल का विकेट है। बॉलिंग फ़र्स्ट तो ये डेथ भी कराएगा, कमाल है। बशीर अहमद एक और गाइस डेथ करा सकता है और दस मैच में तेरह wicket one of the leading wicket taker Avinash Bora top में है और टॉप फाइव में है बशीर अहमद भी, दस मैच में इनका भी तेरह विकेट। कमाल का बॉलर है साथ साथ कुछ रन बना सकता है बशीर अहमद। तो ये दोनों मस्ट भी है बशीर और अविनाश और मैं मानता हूँ अगर बॉलिंग फ़र्स्ट हुआ तो एक बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन है। कमल सिंह बॉलिंग फ़र्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अनिल खरेल कोई नहीं लेने वाला। ग्रैंडली खेल रहे हो मस्ट मस्ट ट्राई करो। दस मैच में दस विकेट है। इवन कमल सिंह से भी ज़्यादा बेटर रिकॉर्ड है विद बॉल और एक चीज़ ध्यान दो, पैंतीस ओवर है इनका। कमल सिंह का है दस मैच में सत्ताईस ओवर मतलब ओवर किसका ज़्यादा है? अनिल खरेल का लेफ़्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स मतलब सेकेंड इनिंग्स में जो मैं आपको बात समझा रहा हूँ वो है कमल सिंह आयरे की जगह आप अनिल खरेल को यूज़ कर सकते हो। देखो आपको रिस्क तो थोड़ा सा लेना है। आ, ये बहुत बड़ा रिस्क है, कमल आयरे बड़ा प्लेयर है, नेपाल के लिए भी मोस्ट प्रोबेबली जितना याद आ रहा है खेल चुका है। बट स्टिल मैं मानता हूँ अनिल खरेल के पास वो पोटेंशियल है लेफ़्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स खास करके सेकेंड इनिंग्स में ये बहुत क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है दोस्तों। गौतम केसी खेल तो रहा है बट बॉलिंग नहीं डाल रहा है तो क्या मतलब है फ़िलहाल नहीं लेना है इनको। बेंच में उमर जाए मुझे नहीं लगता खेलेगा। ये है कहाँ पे? बांग्लादेश में। मुझे लगता है आरपी बल भी चला गया होगा, नहीं गया होगा तो भी नहीं खेलेगा, खेल रहा है। वीरनदीप सिंह बहुत इंपॉर्टेंट बहुत अच्छा प्लेयर है। बट यहाँ पे नेपाल में ना थोड़ा क्वालिटी क्रिकेट ज़्यादा है कंपेयर टू मलेशिया तो इनको थोड़ा मुश्किल हो सकता है बट क्वालिटी वाइज मलेशिया के लिए मेरे हिसाब से ऑल टाइम बेस्ट है वीरनदीप सिंह। इवन सईद अजीज से भी ज़्यादा बेटर है और कंसिस्टेंट एस खलाल खनल एक मैच खेला जहाँ पे कुछ नहीं मिला। ओपनिंग बॉलिंग दोस्तों, कमल सिंह आए अनिल खरेल, ए बोहरा। ध्यान दो डेथ में कौन कराता है? ए बोहरा कराता है। कमल सिंह और बशीर अहमद दोस्तों बोगारा नहीं होगा बोहरा होगा। आ, कमल सिंह अरे अगर बॉलिंग फ़र्स्ट हो तो इंपॉर्टेंट इनका बहुत ज़्यादा रहेगा टीम में। बैट से कुछ 10-15 रन का नॉक बॉलिंग से डेथ में एक आधा विकेट हाँ बॉलिंग फ़र्स्ट खास करके बट हाँ बॉलिंग सेकंड हुआ तो रिस्क लो या रोटेट करना चाहते हो तो करो। बीएसके से ध्यान दो अब अब ध्यान देना इनका जो टीम है ना मुझे ज़्यादा सॉलिड लग रहा है। इनके पास कौन कौन है? अर्जुन सौद। फ़िलहाल इंटरनेशनल खेल के आ रहा है। आप अगर नहीं खेले होंगे, मैंने खेला था, मैंने आपके साथ शेयर भी किया था एक्सचेंज ट्वेंटी टू खास करके वो स्कॉटलैंड, नमीबिया वगैरह के साथ पीएनजी के साथ नेपाल खेला था। मैं, हम लोग ने एक्सचेंज ट्वेंटी टू में अच्छा खासा प्रॉफिट भी किया था। उस सीरीज़ में जाके देखो, अर्जुन सौद एकमात्र मुझे कंसिस्टेंट नेपाली बैट्समैन लगे थे उस सीज़न में। ठीक है, उस सीरीज़ में। ज्ञानेंद्र मल्ला का एक आधा ऑड इनिंग्स था। दीपेंद्र सिंह आयरे जब यू एस सॉरी हाँ यूएसए शायद हाँ यूएई सॉरी यूएई जब नेपाल आया था तब अच्छा खेला था दीपेंद्र सिंह आयरे बट जब बाहर जाके स्कॉटलैंड हुआ या फिर नमीबिया हुआ नेदर ऐसे कुछ कंट्रीज़ में जब मैचेस हुए थे तब एक ही बंदा अच्छा खेल रहा था, वो था अर्जुन सौद। तो ये प्लेयर सॉलिड मुझे लगते हैं, टेक्निकली थोड़े से बेटर है और ये दस बीस रन कर देंगे, उनकी सेक्शन में बेस्ट पिक है। जी शर्मा इक्यावन, एक ग्यारह बाईस बारह, अब डिसेंट परफॉर्मेंस है, दस मैच में एक सौ इकहत्तर एवरेज, इक्कीस रन, ऐसा नहीं है इक्कीस एवरेज है, एक सौ इकहत्तर रन इंपॉर्टेंट हो सकता है, बैटिंग सेक्शन में है तो उठा लो। रोहित पौडेल सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम का, इंटरनेशनल कैप्टन है, इस टीम का भी कैप्टन है। दस मैच बत्तीस का एवरेज, दो सौ छियासी रन, छियासठ एक विकेट, इक्कीस जीरो विकेट, छः साठ एक विकेट। लास्ट तीन इनिंग्स देखो इनका, छियासठ इक्कीस साठ दो तीन, बहुत इंपॉर्टेंट है बट थोड़ा सा हिट और मिस भी है, ये भी बात ध्यान देना अच्छे तरीके से। देखो तीन रन ज़्यादा होता है दो रन से, फिर दो इन्होंने बनाया कितना, दो कम हुआ, साठ बना ज़्यादा बना, फिर इक्कीस कम हुआ, फिर छियासठ बना, तो अब कम हो सकता है but still must pick Hussain Talat सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर, पाकिस्तानी प्लेयर, इक्कीस जीरो विकेट, पचास जीरो विकेट, सत्रह जीरो विकेट, आठ रन एक विकेट, सबसे इंपॉर्टेंट है। दस मैच छत्तीस का एवरेज से दो सौ पचासी रन इंपॉर्टेंट है। और एक बात है, उनतीस ओवर में सात विकेट, मतलब दस मैच में चालीस डाल सकता है बंदे ने, उनतीस डाल के रखा है। ये बॉलिंग कंसिस्टेंटली करा रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस टीम का। विवेक यादव, अब इनका लास्ट पाँच इनिंग्स देखो, ओवरऑल दस मैच में एक सौ उन्नीस रन है, ज़्यादा खास नहीं है, बैटिंग नीचे है, मैं नहीं लेने वाला फिलहाल के लिए एक, क्योंकि दस पैंतीस चार, एक आधा ऑन इनिंग्स अच्छा था, एक आधा इनिंग्स में इन्होंने विकेट भी निकाला, बट अगर आप समर अप करते हो दस मैच में सिर्फ सात ओवर डाला, आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हो इसको कितना ओवर डालेगा, तो मैं बोलता हूँ दूर रहो, बात खत्म। नंदन यादव दस मैच बारह विकेट, अब ये अविनाश बोरा और बशीर अहमद जैसा विकेट तो नहीं निकाला, बट उसके बाद ही गाइस इनके ना दो प्लेयर है, नंदन और गाइस नीचे मैं बताऊंगा राजनंदन। तो देखो नंदन यादव खास करके अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ, इनके ओपोनेंट का जो बैटिंग है ना मुझे वीक लग रहा है। ये एक बहुत ही शानदार कैप्टन है, कोई नहीं बनाने वाला, बट बॉलिंग फर्स्ट जरूर बना सकते हो आप, क्योंकि देखो ये प्योर बॉलर है और हसन तलत प्योर बॉलर नहीं है, तो ये डेथ में भी आएगा। Surya Tamang left arm orthodox, पाँच मैच में छः विकेट, ग्रैंड लीग है, जरूर ट्राई करो, एक आधा वन साइड टीम में ट्राई कर सकते हो। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इनके जो ओपोनेंट है ना उनके मुझे बैटिंग यूनिट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग नहीं रहा है, और इनका बैटिंग यूनिट मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है दोस्तों। और नीचे अगर आओगे आप तो अमर राउटेला हो गया, पी बस्कोटा हो गया, कुछ खास लगाना मुझे, खास करके पी बस्कोटा इग्नोर करेंगे। राउटेला अब कभी बॉलिंग मिलता है नहीं मिलता है तो फिलहाल दूर। राजनंदन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कौन है दोस्तों? राजनंदन, ठीक है, ये प्लेयर ना मुझे सॉलिड लग रहा है। कौन दोस्तों? राजनंदन, और ये डेथ में भी आ सकता है। साथ ही मैच खेला है इन्होंने, किसने दोस्तों? साथ ही मैच खेला है राजनंदन ने, और गाइस विकेट कितना निकाला है देख लो, बारह विकेट निकाला है, बहुत ज़्यादा होता है गाइस, और तो डेफिनेटली ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। और राजनंदन, और हाँ अगर आप अगर आप रिस्क लेना चाहते हो राइट मीडियम है, बॉलिंग फर्स्ट खेल रहा है तो गाइस कैप्टन वाइस कैप्टन बना दो। हाँ बहुत ज़्यादा रिस्क होगा, स्मॉल लीग में मत बनाओ आप, फिजूल का रिस्क मत लो, बहुत पीछे भी जा सकते हो अगर इन्होंने विकेट नहीं लिया, बट अगर विकेट ले गया तो इंपॉर्टेंट होगा। और अमर राउटेला दोस्तों, राउटेला ने ओवर्स बहुत ज़्यादा इस सीज़न में अब कभी बॉलिंग करते हैं कभी ज़्यादा बॉलिंग नहीं करते हैं, तो फिलहाल इनसे दूर रहो। किससे दोस्तों? अमर राउटेला से, ठीक है। ये पाँच सीज़न में बॉलिंग कर रहा था, इस सीज़न में एक ही मैच खेला।
और कोई नहीं लेने वाला, आप ले सकते हो क्योन जोसेफ क्यों पाँच मैच में पाँच विकेट, सोलह ओवर, ज़ीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट। ध्यान दो एक बात के ऊपर मैं बताऊंगा, पाँच मैच में सोलह ओवर में पाँच विकेट है, ज़ीरो एक दो एक एक। ये प्लेयर क्यों इंपॉर्टेंट है पता है, ये डेथ में आ सकता है। और ध्यान दो इस टीम के पास, इस टीम के पास मैं अगर आऊँगा ना, एक प्लेयर सबसे इंपॉर्टेंट है एलेक्स ब्लेक, पावर प्ले में विकेट गिर रहा है, जो पावर प्ले में क्यों बॉलिंग कराएगा, करकी गौतम लोकेश पम। पहला छः ओवर में दो विकेट मुझे दिख रहा है, यहाँ पे एक विकेट तो आग बंद करके दो विकेट गिर सकता है। हाँ, मिडिल ऑर्डर इनका स्ट्रॉन्ग है, एलेक्स ब्लेक है कुछ हद तक, ज्ञानेंद्र मल्ला का फॉर्म ऑफ है बट एक्सपीरियंस है, रजाली हो गया, कमल सिंह हो गया, लोअर ऑर्डर फिर से इनका बहुत ज़्यादा वीक है। अब अब क्या कराएगा ना ये जो बंदा है ना, कौन दोस्तों, क्योन, क्योन का मैं बात कर रहा हूँ, नंदन क्योन दोनों डेथ कराएगा। तो आप अगर रिस्क लेना चाहते हो तो क्योन के एज प्लेयर लो, अगर आप रिस्क लेना चाहते हो एज कैप्टन नंदन को बॉलिंग फर्स्ट में लेना, सूर्या तमंग भी आ सकता है डेथ में। पावर प्ले में क्योन, हुसैन तलाट, नंदन यादव, यहाँ पे हुसैन तलाट को शायद पावर प्ले में एक विकेट मिले, एक से ज़्यादा विकेट नहीं मिलने वाला। क्योन जोसेफ पावर प्ले में अगर एक विकेट निकाला, डेथ में भी एक विकेट निकाला, दो विकेट मुझे दिख रहा है अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो। लेट्स सी क्या होता है, बट ये मेरा ऑब्जर्वेशन है। कैप्टन पिक्स में नंदन, नंदन यादव बेस्ट पंथ रहेंगे इस मैच में। Hussain Talat safest safest best पंथ बैट फर्स्ट रहने वाला है। ए बोरा बॉल फर्स्ट में अब चाहो तो यूज़ कर सकते हो, मेरे हिसाब से यूज़ करो तो बेटर होगा। अगर बॉलिंग फर्स्ट हो तो captain vice captain second innings में जस्ट प्लेयर रखो। बशीर अहमद रिस्की है बॉल फर्स्ट में, बोरा ज़्यादा बेटर है, थोड़ा सा विकेट टेकर है, बट बशीर आपको बैटिंग से कुछ रन देगा। Kushal Malla decent by decent very very hit और मिस प्लेयर है, बट एक डिसेंट ऑप्शन है, आप अगर रिस्क लेना चाहते हो तो इसके साथ रिस्क ले सकते हो गाइस। फिलहाल दोस्तों मैंने ये टीम क्रिएट किया ना, फिलहाल मैंने ये टीम क्रिएट किया। हुसैन तलाट है हमारे पास, बोहरा है, नंदन यादव है, क्योन जोसेफ को लिया, के मल्ला, सूर्या तमंग दो बहुत अच्छी चॉइस है, और इवन एक हरेल भी। ये मैं आपको आफ्टर टॉस बताता हूँ, थोड़ा सा टीम बैलेंस देख के। बाकी नंदन बोहरा तो मस्ट है, बशीर अहमद मस्त है, और नंदन बॉलिंग फर्स्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सेकेंड इनिंग्स में भी रखने वाले। एस गौतम, ये यहाँ पे एक और प्लेयर है जिसके साथ मैं आफ्टर टॉस रोटेशन का सोच रहा हूँ। लेट्स सी, ये पॉइंट भी याद रखो, एस गौतम, क्योन जोसेफ दोनों ओपन है, इनके साथ रोटेशन करेंगे। जी शर्मा फिलहाल पीक है, रोहित कुमार बॉर्डल है, एलेक्स ब्लेकली हमारे पास, ए सौद है। फिलहाल दोस्तों मैंने ये टीम क्रिएट किया, इस मैच के रिलेटेड कोई भी और अपडेट होगा, डेमो टीम होगा, सबसे पहले आपके साथ मैं टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। अगर पर्सनली खेला तो वहाँ पे टेलीग्राम पे, तो जुड़ जाना। टेलीग्राम वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू, मिलते हैं मैच टाइम पे।